तो हेलो गाइस वेलकाम बैक टू माई यूटुब चनल तो गाइस काफी दिनों से मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया था यूटुब पर लगबग एक महीना हो गया एक महीने से मैं काफी वीजी था इसलिए वीडियो नहीं आ पा रहे थी तो अब मैं वीडियो रेगुलर लाने की कोशिस करूँगा और आज का वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो फाइनली गाइस मैं अपना न्यू बाइक ले लिया तो लेट से लिए इस हैं तर श्काइज और बिकास अब यूटुटुटुटुटुटुटुट तो गाइज आज मैं कनने वाला हूँ अपने नू बाइक पलसर N160 का फूल रिव्यू तो वीडियो को लाश्ट तर देखना आज मैं विस्तों पूरा फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ इसकिया है और क्या मतलब वैलू फॉर मानी है की नहीं है चलाने में कैसी है तो गाइज सामने की लुक वाव गाइज क्या किलर लुक लग रही है कमेंट बॉक्स में बताना गाइज बाइक कैसी दिख रही है अब मैं फाइनली आपको इसके फीचर्स के बारे में बता देता हूँ तो फाइनली गाइज है हमारी बजाज पलसर N160 जो कि जो आज तेस इसके फ्रोंट ट्यार का जो कि आप लोग देख सकते हैं 100 वाइटी का फ्रोंट ट्यार मिल जाता है और यह डूल एबियस के साथ आता है आपको मिल जाएगा टेलिसकोपिक सोकर और बात करते इसके इंजन की जो कि एक सो चौन्सर्ट सिसी के साथ आता है जो कि 16 PS का पावर जनरेट करता है और 14NM का स्टॉक जनरेट करता है और इसमें आपको मिल जाएगा ओल कूल इंजन और बात करते इसके टैंक की जो कि आपको 14 लिटर के टैंक आएगी के साथ इसमें सबसे मस्त मुझे यह लगा कि इसमें चार्जिंग यूसमी चार्जिंग पॉइंट भी दिए हुआ हुआ है जो कि हम लोग कहीं लॉंग टूर पे अगर जाए तो वाल चार्ज कर सकते हैं और यहां पर परसर का 3D लोगों देख सकते हैं जो कि बहुत ही सॉल जाएगा कितना किलोमेटर चलिए आओ इसमें आप टाइम भी देख सकते हैं और गाइस बात करते हैं इसके अंडल का यहां पर आपको पावर ऑन ओफ मिल जाएगा यहां पर सेल्फ स्टार्ट आप हेड़ लैंप ऑन अफ करने का ऑप्शन मिल जाएगा और यहां पर पासि लगते हैं बहुत मस्त क्लाच दिया इसका तो बात करते हैं इसके फ्रॉंट का जो कि आपको यह नॉर्मल इंडिकेटर मिल जाएगा इसमें एलेडी इंडिकेटर नहीं आती है अगर आप चाहे तो बाहर से लगवा सकते हैं और इसमें आपको एक प्रजेक्टर लांप मिल सब्सक्राइब हो जाएगा तो यह एक डिसप्वाइंट ऑफ्सन है यहां पर लेकिन बाइक का लुक एकदम मस्त है जो कि बहुत जगास दिखती है तो अब बात करते हैं इसके गेर का जो कि आपको इसमें फाइब गेर मिल जाएगा एक डाउन और बाकी सब उपर तो यहा सब्सक्राइब यहां पर पीछे हैंडीकेप मिल जाएगा पकड़न के लिए तो बात करते हैं आप इसके रिएर का जो कि आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा एर्मसीश्टिक का ब्रेंडिग और यहां पर आपको टिल लाइट में मिल जाएगा एलेडी और इसका भी कोनों सोकर मिल जाएगा बीच में और पिलियंग के लिए यह है रखने के लिए पैर और इसमें जो है लेडिस पिलियंग के लिए यहाँ पे आपको अलग से लगवाना पड़ेगा पैर रखने के लिए जो कि इसके साथ नहीं मिलता है और तो गाइज अब बारी है इसकी आव लेकर लेना तो गाइज यह रहा इसका साउंड क्वाल्टी आप लोग देख सकते हैं और कमेट सेक्षान ने बताना कि आप इसकी आवाज कैसी लगी आपको इसका जो साउंड क्वाल्टी ओ एनस से थोड़ा बेसफूल है और एनस से थोड़ा अच्छा लगता है इसका आपा इसकी आवाज बहुत ही बेसफूल आवाज है बहुत ही प्यारा आवाज है इसका मज़ा आता है सुनने में तो गाइस यह रहा ओवर ऑल बाइक का रिव्यू अगर पसंद आया तो लाइक करो कमेंट करो अगर कुछ छुड़ गया तो कमेंट बाक्स में बताओ मैं उसको करने के लिए तो में किसी क सब्सक्राइब मॉट यूटुब चैनल रही तो सब्सक्राइब ऊब्रिए